तो दोस्तों आज की ये वीडियो ना मार्शल यूनिवर्स के हमारे मेन लीड Lin Dong की वाइफ के ऊपर है, जिसका नाम है यिंग हुआन हुआ। क्योंकि ये जो लड़की है ना, इसको अभी तक हमें सीरीज में नहीं दिखाया गया और ना अभी तक ये मांगा में भी नहीं आई, ना अभी ये donghua में आई है, novel में आ चुकी है। इसकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है ना वो सारी novel के अंदर हमें मिल जाएगी। जैसा कि आप लोगों को मैंने अपनी पिछली वीडियो में ही बताया कि जो Lin Dong है उसकी दो बीवियां होने वाली हैं, पहली तो लिन क्यूनफी है और दूसरी ये यिंग हुआन हुआन है। लिन क्यूनफी के बारे में हमें फिर भी बहुत कुछ पता है, लेकिन जो यिंग हुआन हुआन है इसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता कि भाई ये कौन है, कहाँ से है और कैसी है। पहले मैं आपको ये बता दूं, ये भी लिन क्यूनफी की तरह ही ना जो सात ताकतवर जो क्लैन है ना उनमें से एक क्लैन में हेड जो है ना उसकी बेटी है ये। तो दोस्तों पहले हम बात कर लेते हैं कि Lin Dong पहली बार जो यिंग हुआन हुआन है इससे कब मिलता है। हमें बताया जाता है कि जो Lin Dong होता है ना उसने ना नाइन फैक्ट कॉम्पिटिशन में हिस्सा लिया होता है और Lin Dong ना उसमें फर्स्ट आता है यानी जीत जाता है। तो ना उसको ना फैक्ट चुनना होता है कि वो कौन से फैक्ट में जाएगा। तो फिर ना जो Lin Dong होता है वो ना दो फैक्ट चुन लेता है, जो इतना ज़्यादा पावरफुल तो नहीं होता, यानी एट या नाइन पोजीशन पे आता है जो फैक्ट कॉम्पिटिशन है, यानी जितनी भी जो फैक्ट्स की रैंक है पावर के मामले में एट या नाइन पोजीशन पे आता है वो फैक्ट। इससे सारे शौक तो हो जाते हैं। Lin Dong यहाँ पे लिन क्यूनफी का फैक्ट भी चुन सकता था, मगर वो अभी उससे मिलना नहीं चाहता था। वो उसको लगता था कि अभी मेरी जो पावर है उससे थोड़ी कम है, वो तब मिलना चाहता है जब ना उसकी पावर लिन क्यूनफी से कई गुना ज्यादा हो जाए। जब Lin Dong डॉ फैक्ट के अंदर चला जाता है ना तो आपको पता तो है हर फैक्ट के अंदर भी ब्रांच ही होती है, जैसे स्काई हॉल हो गया, अर्थ हॉल हो गया, और एक जो इधर होता है एक डेफोलेट हॉल भी होता है। जो डॉ फैक्ट होता है ना इसमें स्काई हॉल सबसे ज्यादा मजबूत होता है और जो डेफोलेट हॉल होता है वो सबसे ज्यादा कमजोर होता है। जो हर कोई होता है वो ना Lin Dong को अपने अपने हॉल के अंदर बुला रहा होता है, लेकिन जो Lin Dong होता है वो डेफोलेट हॉल चुन लेता है। फिर वहीं पे ना ग्रुप में फिर ना एक रेड कपड़ों वाली लड़की बाहर निकल के आती है जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होती है। वो फिर Lin Dong कहते हैं तुम बहुत ही ज़्यादा घमंडी नहीं हो। ये सुन के Lin Dong हंसने लग जाता है और कहता है कि मैं किस तरह घमंडी हो गया। फिर वो लड़की कहती है जो स्काई वाला है वो सबसे ज़्यादा मजबूत है और वो तुम्हारी जो cultivation है उस पर ना बहुत सारी चीज़ें लगाएगा ताकि तुम अच्छे कल्टीवेट करके एक पावरफुल वॉरियर बन जाओ, जिससे डॉ फैक्ट को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। मगर तुम सबसे ज़्यादा वीक वाले हॉल पे जा रहे हो जिसमें तुम्हारी cultivation में ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ेगा, इस वजह से तुम्हारा जो टैलेंट है उसके हिसाब से तुम इतने ज़्यादा पावरफुल कभी भी नहीं हो पाओगे। ये सुन के जो Lin Dong होता है वो कहता है कि ये किसी भी हाल के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये फिर हमारी cultivation लेवल पर डिपेंड करता है और हमारी मेहनत पर डिपेंड करता है कि हम कितने ज़्यादा पावरफुल होंगे। ये सुन के जो यिंग वान वान होती है उसको गुस्सा आ जाता है, वो कहते हैं तुम मुझे ना समझाओ। फिर जो Lin Dong होता है वो कहता है जो मैंने डेफोलेट हाल ज्वाइन किया उसकी सिर्फ एक ही वजह है क्योंकि यहाँ पर डेफोलेट स्क्रिप्चर है और उसको मैं मास्टर करना चाहता हूँ। अगर मैंने उसको मास्टर कर लिया तो तुम्हें पता है फिर जो डॉ फैक्ट है वो कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। ये सुन के जो यिंग वान वान होती है वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाती है और वहाँ पे जितने भी बंदे खड़े होते हैं सारे फैक्ट वाले यानी जितने भी हाल वाले होते हैं वो भी शौक हो जाता है, क्योंकि जो इस जो स्क्रिप्चर है ना उसको आज तक ना एक ही बंदा सिर्फ मास्टर कर पाया है और वो इनका ना एक पुराना स्टूडेंट था जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था, जो ना फैक्ट्स की लड़ाई में मारा गया है। वो इतना ज़्यादा पावरफुल था यहाँ तक कि जो इनमें से जो सबसे ज़्यादा पावरफुल फैक्ट है ना युआन फैक्ट, उसके जो जितने भी एल्डर्स थे उनमें से तीन एल्डर्स आ गए थे और वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे और वो तीनों को उसने निपटा दिया था उस स्टूडेंट ने अकेले, और यहाँ तक कि उसको मारने के लिए उस सेक्ट के खुद लीडर को आना पड़ा आखिरकार। तो ये सुन के जो यिंग वान वान होती है उसको गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि अगर तुमने इसको मास्टर कर लिया तो तुम जो कहोगे मैं वही करूंगी, और फिर कहती है कि अगर तुम इसको ना कर पाए ना तो फिर तुम पिटने के लिए तैयार हो जाना मुझसे। ये सुन के जो Lin Dong होता है वो कहता है चलो ठीक है, फिर जो हाल कॉम्पिटिशन होगा ना मैं उसमें हिस्सा लूंगा और फिर देखेंगे कौन कितना ज़्यादा पावरफुल है। तो दोस्तों यहाँ तक मैंने आपको बता दिया कि जो यिंग वान वान से Lin Dong पहली बार कब मिलता है। अब आगे मैं इसके बारे में कुछ बताता हूँ। ये जो है ये एक आइस मास्टर है ना, उसकी रीइंकार्नेशन है। अभी आप लोगों को ना Lin Dong की जो स्टोरी चल रही है ना इसमें आप लोगों को नहीं बताया गया होगा कि जो फिम्बल एंड सिस्टर है वो कौन है, लेकिन मैं आपको बता दूं जो फिम्बल एंड सिस्टर है वो इस पूरे प्लेनेट यानी जो Lin Dong वाला है ना इनका जो अर्थ है इस पे सबसे ज़्यादा पावरफुल वही था। और ये जो यिंग वान वान होती है ये जो फिम्बल एंड सिस्टर होता है उसकी लास्ट स्टूडेंट होती है और ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है उस वक्त। उस वक्त ये थी आइस मास्टर और ये हमेशा गुस्से वाली होती थी, यानी कोल्ड टाइप थी ये एकदम। और जिससे फिम्बल एंड सिस्टर और उसके जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं ना उनकी जो वॉर होती है ना वो आपको ग्रेट रूलर के अंदर जो विलन है ना उसके जो क्लैन वाले हैं उनके लोग होते हैं, वो इस अर्थ में ना यानी आ रहे होते हैं, आने की कोशिश कर रहे होते हैं, यानी जो Lin Dong का प्लानेट होता है उस पर। तो फिर फिम्बल एंड फिफ्टर उनको रोकता है और जो उसके स्टूडेंट्स होते हैं वो भी रोक, उसमें जो फिम्बल एंड फिफ्टर तो मारे जाते हैं और उसके कुछ बहुत से स्टूडेंट्स भी मारे जाते हैं और उसमें जो बच जाती है वो आइस मास्टर होती है, वो भी उस वक्त मारी जाती है, लेकिन वो होती है वो फिर से रीइंकार्नेट हो जाती है। और ये फिम्बल एंड सिस्टर की सबसे ज़्यादा पावरफुल स्टूडेंट थी। और ये जब रीइंकार्नेट होती है ना तो ये यिंग वान वान की जो बॉडी होती है उसके अंदर होती है। जैसे जैसे जब स्टोरी आगे बढ़ती जाएगी ना जो Lin Dong की है, तो जो आइस मास्टर है ना वो यिंग वान वान की पूरी बॉडी यानी लेती जाएगी हल्का हल्का करके। तो बात Lin Dong को पता होती है, लेकिन जो Lin Dong होता है वो नहीं चाहता था कि यिंग वान वान की पूरी बॉडी ना आइस मास्टर के पास चल जाए। आप एक तरीके से ऐसे समझ लें कि ये जो दोनों स्पिरिट्स है ना ये दोनों एक ही बॉडी में रहेंगी, यानी जो यिंग वान वान है ये भी इसी बॉडी में रहेगी और जो आइस मास्टर है वो भी इसी बॉडी में रहेगी। और अगर हमें पहली बार जब यिंग वान वान दिखाई जाएगी तो उसके रेड बाल होंगे, यानी वो हमें अपने असल चेहरे में दिखाई जाएगी जो यिंग वान वान का, लेकिन आगे जाके जो उसका चेहरा और उसके कपड़े और उसके बाल हैं और आंखें है ना वो सारी आइस मास्टर की तरह हो जाएंगी। और इन दोनों की जो स्पिरिट है इसी बॉडी में रहेगी, यानी समझिए एक बॉडी के अंदर दो स्पिरिट्स रह रही हैं। अब समझ आइए मैं हमेशा क्यों बोलता हूँ कि Lin Dong की किस्मत ज़ोयान से ज़्यादा फूटी है। ज़ोयान के पास तो एक ही क्वीन मेडूसा है जो गुस्से वाली है और एक बहुत ही अच्छी है जैसे कि वुनेर हो गई, लेकिन इस बेचारे की किस्मत बहुत ही ज़्यादा फूटी है। पहले पहले यिंग वान वान ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, यानी वुनेर की तरह होती है, आगे जाके ये भी एकदम सख्त हो जाएगी यानी गुस्से वाली। और लिन क्यूनफी का तो आपको पता है वो भी गुस्से वाली ही है। अब बात वापस यिंग वान वान पे ले आते हैं। जो फिम्बल मास्टर होते हैं ना, जो उसके बच्चे स्टूडेंट्स होते हैं, उनको लगता है कि ये जो यिंग वान वान है ना, जो आखिरी बार जो एक और हमला होगा जो डेविल एम्परर का होगा, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होगा, उससे फिर हमें ना यिंग वान वान बचा सकते हैं। क्योंकि जो फिम्बल मास्टर होता है उसने कहा था कि ना जो आखिरी उम्मीद होगी वो यिंग वान वान पे होगी, लेकिन जो Lin Dong होता है वो ये नहीं चाहता। वो चाहता है कि जो यिंग वान वान है ये अपनी जिंदगी ना एक आम लड़की की तरह जिए, ये क्यों अपने ऊपर सारा खतरा ले रही है। यिंग वान वान उसकी बात नहीं मानती और एंड में जो Lin Dong होता है वो यिंग वान वान से नाराज होकर वहां से चला जाता है। लेकिन जो फिम्बल मास्टर होता है ना, जो फिम्बल एंड फिफ्टर होता है, उसकी बात का मतलब ना जो इसके स्टूडेंट्स होते हैं ना वो गलत समझते हैं। असल में उस बात का मतलब ये होता है।
कि ना ये ना जो यिंग वान वान है ना, एक बंदे को जो सिंबल लेवल है ना उस पर जाने के लिए ना मदद देगी। ये जो सिंबल लेवल है ये समझो आप ना जो लिंग डोंग का जो दुनिया है ना इसमें लास्ट लेवल है। आगे जाके इससे भी ज़्यादा पावरफुल लेवल आएंगे द ग्रेट रूलर के अंदर, मगर इसमें जो है ना ये लास्ट लेवल है। सबको लगता है कि जो यिंग वान वान है यही सिंबल एंड शिफ्टर बनेगी आगे जाके, मगर ये नहीं होती। इसका काम होता है कि एक बंदे को सिंबल एंड शिफ्टर बनाना। ये कभी भी सिंबल एंड शिफ्टर खुद नहीं बन सकती अपनी पावर्स के जरिए, ये इसके इस्तेमाल के लिए नहीं है। और एट टाइम पे ना Lin Dong जब देखता है कि ये एक वो जो डेवल मास्टर होता है उसके साथ लड़ी होती है और ये जख्मी हो जाती है, तो ना Lin Dong इसको बचाने के लिए आ जाता है आखिरकार, चाहे जितना मर्जी नाराज होता है इससे, तो फिर इसको वहाँ पे बचाने लगता है। और वहीं पे जो यिंग वान वान होती है वो अपना खुद ही सेक्रीफाइस कर देती है, जिसकी वजह से ना जो Lin Dong होता है जो उसकी जो सिंबल पावर्स होती है वो जाग जाती है उसको गुस्से में आके, और फिर वो जो डेवल मास्टर होता है उसको बहुत ही जल्दी मार देता है। और उसके बाद जो यिंग वान वान होती है ना उसको ढूंढने की कोशिश करता है, यहाँ तक कि उसका जितना भी युआन कॉन्टिनेंट होता है ना पूरा पूरी की पूरा जो युआन दुनिया होती है उसको छान मारता है, मगर यिंग वान वान की जो स्पिरिट के जो टुकड़े होते हैं ना वो उसको नहीं मिले होते। जैसे कि आप लोगों ने ना btth में देखा ही होगा, जब वान मरेगा ना, वान होगा ना, उसके मरने के बाद ना जो उसकी स्पिरिट के जो कुछ टुकड़े होते हैं उनको जमा कर लें ताकि आगे जाके मैं उसको रीइंकार्नेट कर सकूँ, यानी जिंदा कर सकूँ सऊदी बनने के बाद। मगर इतनी मेहनत करने के बाद भी जो Lin Dong होता है ना वो जो यिंग वान वान की जो स्पिरिट के टुकड़े होते हैं उनको नहीं ढूंढ पा रहा होता और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान और बीमार हो जाता है। और वो कई महीनों तक ना एक ही जगह बैठ के जो अपनी जो स्पिरिट पावर के जरिए ना पूरा जो युआन कॉन्टिनेंट होता है उसका हर एक ज़रा ज़रा जाके चेक कर रहा होता है। और जो यिंग वान वान होती है उसकी स्पिरिट के टुकड़े ढूंढने की कोशिश कर रहा होता है, कहीं ना कहीं तो शायद मिल जाए उसको इस कॉन्टिनेंट के अंदर। मगर जो लिन क्यूनफी होती है ना वो उस वक्त हो जाती है प्रेगनेंट, और वो Lin Dong के हमेशा साथ ही रहती थी और वो Lin Dong का भी ख्याल रखती होती है और अपनी बेटी का भी जो भी उसके पेट में होती है। जो यिंग वान वान होती है उसकी एक दोस्त होती है जो एनफिफ्टर जो सिंबल था ना उसकी भी स्टूडेंट वो भी थी, यानी एनफिफ्टर सिंबल था ना उसके स्टूडेंट में से एक वो भी थी। तो वो फिर ना जो Lin Dong को बताती है कि ना जो यिंग वान वान थी वो इस दुनिया की नहीं थी, यहाँ तक कि वो जो सिंबल मास्टर था वो भी इस दुनिया का नहीं। और फिर वो उसको Lin Dong ना ग्रेट रूलर के बारे में बताते हैं और ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड के बारे में बताते हैं। फिर Lin Dong ना जो लिन क्यूनफी होता है उसको देखता है कि वो प्रेग्नेंट है, फिर उसको वहां से लेकर और जो क्यून तान होती है ना जो उसकी छोटी बहन होती है उसको भी वहां से लेकर अपने जो ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड होता है उसमें वापस चला जाता है उसको ढूंढने के लिए। तो फिर वहां पर जाके एक बहुत ही बड़ी फाइट लड़ता है जो spirit clan ice spirit clan है उससे, और फिर जाके यिंग वान वान को बचाता है वहां से, और फिर आइस स्पिरिट क्लैन का लीडर बना देता है और वहां पे जाके मार्शल रीलम भी खड़ा करता है जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो सिर्फ यहीं तक थी, मैं मिलता हूँ आपसे एक बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें।